आप देख रहे हैं NEWS NETWORK TODAY, मैं जावेद अंसारी समीम सौदागर के साथ। कांग्रेस पंद्रह महीनों के बाद एक बार फिर सड़क पर, वजह सीधी और सादी सी है। इस समय केंद्र में, प्रदेश में बीजेपी की सरकार है। तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनसे कांग्रेसियों को लगता है कि वो जनता का विरोध कर रही है, किसानों का हित लगातार अहित कर रही है। इन्हीं तमाम बातों पर बातचीत करने के लिए तमाम कांग्रेसी हमारे साथ मौजूद हैं। हम सबसे बात करेंगे। आप सबसे केवल एक गुजारिश है, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करिए। थोड़ा और पीछे। जिलाध्यक्ष जी बताइए, बड़ा सवाल, किस मुद्दे पर आप लेकर कलेक्ट्रेट पहुंचे थे?
आज रीवा के जिले में सबसे बड़ा सवाल किसान है। किसान को न खाद मिल रही, न बिजली मिल रही, ऊपर से कोरोना काल में भयंकर बिजली का बिल गिफ्ट दे रहे हैं शिवराज सिंह की, जो ये लोकतंत्र की हत्यारी सरकार है। इसलिए मेरा ये कहना है जिला प्रशासन से और मुख्यमंत्री से, ये ज्ञापन मैंने मुख्यमंत्री के लिए ही बनाया था। मुख्यमंत्री जी कांग्रेस के लोगों से डर गए और मुख्यमंत्री रीवा की धरती पे नहीं उतरे। लेकिन मैं ये मांग करना चाहता हूँ कि तुरंत उनको खाद दिलाई जाए और बिजली का जो बिल है उसे सुधारा जाए, और जो कमलनाथ जी ने किया था सौ रुपये पर माने सौ रुपये पर यूनिट का, उस तरह से बिजली का बिल चार्ज किया जाए। यही मेरा कहना है प्रशासन।
किसान विरोधी, किसान विरोधी एक बड़ा मुद्दा, उसको लेकर कांग्रेस और बिजली के बिल जैसे छोटे छोटे मुद्दे जो आम आदमी जुड़े उनको लेकर यहाँ पर कांग्रेस सरकार सड़कों पे है। क्या कहेंगी आप, क्या उम्मीद करती है शिवराज सरकार से आप?
देखिए, उम्मीद तो हमसे, हम लोग हमारे कांग्रेस परिवार को उनसे एक भी नहीं है, क्योंकि पंद्रह साल से हमारा कांग्रेस परिवार या पूरा प्रदेश देख रहा है कि उन्होंने सिवाय जनता को धोखा देने के अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। आज हमारा किसान जो है पूरा दरबदर की ठोकरें खा रहे हैं और कालाबाजारी की जा रही है। अभी भी न्यूज़ के अभी रेट डाली गई थी जो यूरिया के नाम कितना कालाबाजारी हो रही। और इनके सरकार में मुझे उम्मीद ही नहीं है, एक भी उम्मीद नहीं है कि किसानों को लाभ होगा।
किसानों को लाभ होगा इस बात की एक भी उम्मीद नहीं है। जिला अध्यक्ष जी क्या कहेंगे?
शिवराज सिंह है, जैसा कि नारा दिया गया है कि मोदी है तो मुमकिन है, यही तरीका भाजपा का है कि भाजपा है तो ये मुमकिन है कि एक एक जनता, एक एक किसान परेशान है, युवा बेरोजगार हुआ जा रहा है, लेकिन सरकार अपने हवाई जहाज खरीदने के लिए तो उसके पास पैसे है, लेकिन किसानों को खाद बीज उपलब्ध कराने के लिए उनके पास पैसे।
निश्चित रूप से जी डी पी भी जी डी पी भी आज की तारीख का एक बड़ा मुद्दा है। क्या कहेंगे आप भी?
देखिए, ये जो भाजपा की सरकार है, ये गरीबी के नाम पर गरीबों का ही ये हनन कर रही है, उन्हीं को मार रही है। गरीबी दूर करने के लिए दूर तो कर नहीं सकती, इसलिए गरीबों को ही वो ख़त्म करना चाहती।
गरीबों को ही खत्म कर रही है, बताएं।
जिस प्रकार से ये शिवराज सरकार बोल रही है कि मैं हम भांजियों के मामा हैं, उन्होंने अभी गत दिवस इक्यावन हजार रुपये की राशि घटाकर अट्ठाईस हजार रुपये कर दी। ये किस तरह की भांजियों के साथ हो रहा है? ये सरासर प्रदेश की जनता और भांजियों के साथ जन अत्याचार है। इसके लिए मैं।
भांजियों के साथ भी अत्याचार है,
ये महामारी की जो भारतीय जनता पार्टी है, जो किसान विरोधी पार्टी है, दलित विरोधी है, पिछड़ा वर्ग विरोधी, गरीब विरोधी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र और प्रदेश में काम कर रही है, उससे गरीबों का मनोबल टूट रहा है, गरीबों का हक अधिकार नहीं मिल रहा है। एक एक तरीके से उनके स्वाभिमान और सम्मान पर चोट पहुंचाई जा रही है और ऐसा लगने लगा है कि इस देश में पूंजीपतियों की सरकार है और नब्बे फीसदी जो गरीब है, दलित है, पिछड़े हैं, वो गुलामी की ज़िंदगी जी रहे हैं। ये ज्ञापन देने के लिए आए हैं कि मोदी सरकार सावधान हो जाए, गरीबों के साथ खिलवाड़ न करे, क्योंकि गरीब गरीब नहीं है, ये हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है, सबसे बड़ी पूंजी है।
ये भाजपा की झूठी सरकार है। ये बेरोजगारों को रोजगार दिया जाए, हम लोगों का यही। और दो करोड़ देने का वादा किया गया था, आज तक कुछ नहीं मिला।
दो करोड़ देने को वादा किया।
आज तक कुछ नहीं मिला। तमाम तरीके के वादे किए गए थे, लेकिन फिर भी आम जनता के हाथ में कुछ नहीं आया। तमाम बातों को एक बार फिर से हम रीवा के शहर अध्यक्ष से भी जानने की कोशिश करेंगे।
मामा है तो भांजे और भांजियाँ परेशान हैं। शिवराज जी काला अध्याय लिख के पर्दे के पीछे से खरीद फरोख्त की सरकार बनाने में सफल हो गए। पिछले छः महीने से रीवा का हाल लगातार प्रिंट मीडिया के माध्यम से आप सब दिखा रहे हैं। रीवा के अंदर विवेक कुशवाहा का पार्थिव शरीर जीवित है या चला गया, ये उसके परिजनों को नहीं मिला। ये देश और दुनिया के अंदर रीवा का नाम काला अध्याय में जोड़ने में मामा और उनके रीवा के जो विकास का ठेका ले रहे हैं पाँच छः विधायक जो भी हैं, यह उनमें शामिल हैं। रीवा लगातार रीवा के अंदर तीन लाख लोगों को सौ रुपये यूनिट बिजली बिल बना। आज की तारीख में फिर उन तीन लाख लोगों को पंद्रह सौ रुपये का बिजली का बिल आ रहा है। पिछले पंद्रह वर्षों में अगर मामा आप जनता के हितैषी थे तो बिजली का बिल माफ़ क्यों नहीं किया? अगर माँ बाप जन, जनता के हितैषी थे तो लोगों को आपने जेल क्यों भेजा? पंद्रह महीने की कमलनाथ की सरकार ने सुशासन दिया, भूमाफिया मुक्त किया, बिजली का बिल माफ किया और अस्पतालों के अंदर, हॉस्पिटल के अंदर इलाज हो रहे थे। आप जाइए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में, डॉक्टर क्यों नहीं है मामा सेमरिया के अंदर? बनमांग में प्राथमिक केंद्र में डॉक्टर क्यों नहीं है? कहाँ है वो आपके विधायक? आपके विधायक शिलालेख में अपना नाम छपाने में मस्त है।
शिला प्लेट में अपना नाम लिखाने में व्यस्त हैं। पंद्रह साल बनाम पंद्रह महीने की अगर तुलना की जाए तो शिवराज सरकार कहीं भी कमलनाथ सरकार के सामने नहीं टिकती, ऐसा कुछ कांग्रेसियों को कहना था। इन तमाम बातों पर हम एक बार फिर से नज़र बनाकर रखेंगे। मिलते हैं एक नए मुद्दे पर एक नई बहस के साथ फिर से।
घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और देखते रहिए news network today.